हेलो गाइस, आज हम लोग करेंगे फॉरेन करेंसी Convertible Bond। क्या होता है फॉरेन करेंसी Convertible Bond, इसको जानने के लिए एक एग्जांपल के थ्रू हमें समझना है। देखो, ये है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, इसको पैसों की रिक्वायरमेंट है। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने मिस्टर बिल गेट्स को बोला कि आप हमारी कंपनी में एक सौ मिलियन डॉलर्स लगाओ, वन हंड्रेड मिलियन डॉलर्स लगाओ और हम बदले में आपको एक बॉन्ड इश्यू करते हैं। कैसा बॉन्ड है ये? फॉरेन करेंसी में डिनोमिनेटेड बॉन्ड है, जो कि फ्यूचर में जाकर के शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। अब मैं इसको सिंपल लैंग्वेज में समझाता हूँ। मिस्टर बिल गेट्स ने रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड में पैसे लगाए हंड्रेड मिलियन यूएसडी, बदले में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने एक रसीद काट करके दे दी। उस रसीद में क्या लिखा कि हम कितने समय के बाद आपका ये हंड्रेड मिलियन यूएसडी वापस करेंगे, बीच में आपको कितना कितना इंटरेस्ट हम पे करेंगे। तो इसी रसीद को हम कहते हैं बॉन्ड। कई बार इस रसीद को हम डिबेंचर कहते हैं, नोट्स कहते हैं, कुछ भी कह लो। तो अभी हम क्या नाम दे रहे हैं इसको, इस इंस्ट्रूमेंट को, इस रसीद को बॉन्ड। कैसा बॉन्ड है ये? फॉरेन करेंसी डिनोमिनेटेड बॉन्ड है। फॉरेन करेंसी का मतलब क्या हो गया? इंडिया की करेंसी के अलावा जो भी करेंसीज होती हैं वो सब फॉरेन करेंसी हैं, चाहे वो डॉलर हो, चाहे वो पाउंड हो, चाहे वो जापानीज येन हो, चाहे वो युआन हो, चाहे वो डिनार हो, कुछ भी हो तो वो फॉरेन करेंसी होगा। यानी कि ये बॉन्ड किसमें डिनोमिनेटेड होगा? फॉरेन करेंसी में डिनोमिनेटेड होगा। डिनोमिनेशन का क्या मतलब होता है? डिनोमिनेशन का मतलब होता है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड और मिस्टर बिल गेट्स के बीच में जो भी बातें चलेंगी वो रुपए में नहीं चलेंगी, वो फॉरेन करेंसी में चलेंगी। यानी कि मिस्टर बिल गेट्स जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को पूछें कि आप मुझे कितने का इंटरेस्ट देंगे, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ये नहीं बोल सकती कि हम आपको इतने रुपए का इंटरेस्ट देंगे। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को बोलना पड़ेगा कि हम आपको इतने डॉलर का इंटरेस्ट देंगे। कल को मिस्टर बिल गेट्स को आप कितने पैसे दोगे, कितने, कितने, अ, कितने अमा-, कितना अमाउंट दोगे, तो वो जो अमाउंट होगा वो अमाउंट भी आपको डॉलर में मेंशन करना पड़ेगा। इसी को हम कहते हैं फॉरेन करेंसी डिनोमिनेटेड। यानी कि जो भी बातचीत चलेगी वो सब डॉलर्स में चलेंगी, डॉलर्स यानी कि फॉरेन करेंसी में चलेगी। समझ आ गई बात? अब फॉरेन करेंसी बॉन्ड का मतलब तो पता लग गया, बीच में कन्वर्टेबल का क्या मतलब है? कन्वर्टेबल का मतलब मान लो कि बिल गेट्स ने 100 मिलियन यूएसडी दिए रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को 5 सालों के लिए, अब पाँच साल के बाद मिस्टर बिल को एक ऑप्शन दिया जाएगा कि आप इन 100 मिलियन यूएसडी की जगह हमारी कंपनी के 5000 शेयर्स ले लो। ये ऑप्शन दिया जाता है बिल गेट्स को कि हम आपको 100 मिलियन यूएसडी वापस नहीं करना चाहते, आज तक आपको जो भी इंटरेस्ट दिया ठीक है, लेकिन अब पाँच साल के बाद आपके पास ये भी ऑप्शन है कि आप यदि चाहें तो हमारी कंपनी के 5000 शेयर्स खरीद सकते हैं। खरीद नहीं सकते मतलब कन्वर्ट करवा सकते हो, आपने तो ऑलरेडी पैसे दे रखे हैं हमें। तो मिस्टर बिल गेट्स के पास फिफ्थ ईयर के एंड में एक चॉइस है, ऑप्शन है, राइट है कि आप इन 100 मिलियन यूएसडी की जगह क्या ले लो, हमारी कंपनी के शेयर्स ले लो, से फॉर एग्जांपल 5000। तो अब मैं कंक्लूड करता हूँ, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो कि हमारे एग्जाम्पल में हो जाएगी इशूअर कंपनी, क्योंकि ये बॉन्ड इशू कर रही है मिस्टर बिल गेट्स को और बदले में क्या लिए 100 million USD. Mister Bill Gates के पास फिफ्थ ईयर के एंड में एक ऑप्शन आ जाएगा, एक राइट आ जाएगा, एक चॉइस आ जाएगी कि आप या तो 100 मिलियन यूएसडी वापस ले लो या इसके बदले हमारी कंपनी के 5000 शेयर से ले लो, 10000 शेयर से ले लो, कितने भी मर्जी उतने शेयर से ले लो, जो कि पहले ही डिसाइड हो जाएगा। ठीक है, अब इसी चीज़ को समझते हैं। Foreign currency convertible are optionally convertible bond. Optionally convertible bond का मतलब क्या हो गया कि ऑप्शन है, बिल गेट्स के पास ऑप्शन है कि फ्यूचर में आप इन बॉन्ड्स को हमारी कंपनी के शेयर्स में कन्वर्ट करवा सकते हैं। तो ये ऑप्शन है, आपका राइट है, अगर आपका मन करे तो आप 100 मिलियन यूएसडी वापस ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। So FCCBs foreign currency convertible bonds are optionally convertible bond. ये ऐसे बॉन्ड है जो कन्वर्ट हो जाते हैं, कन्वर्ट का मतलब, कन्वर्ट का मतलब चेंज हो जाते हैं शेयर्स में मैच्योरिटी डेट में। ठीक है, issued in a foreign currency, foreign currency में इशू किया जाता है, जैसे मैंने पहले ही बोला था कि ये फॉरेन करेंसी डिनोमिनेटेड होते हैं। ठीक हो गई बात। Foreign currency convertible bond is a mix between debt and equity. तो देखो, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, और पाँच साल के एंड में आपके पास एक ऑप्शन है इक्विटी में कन्वर्ट करवाने का। लेकिन एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल तक ये तो बॉन्ड ही था ना, यानी कि इसके ऊपर तो आपने इंटरेस्ट लिया होगा। तो यही तो बात वगैरह है कि डेट की तरह ये काम करता है कुछ समय तक और उसके बाद ये इक्विटी में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसलिए ये डेट इंस्ट्रूमेंट और इक्विटी इंस्ट्रूमेंट दोनों का मिक्सचर है, इसलिए हम इसको हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं। Foreign currency convertible bonds are unsecured. Unsecured मतलब अगर कल को रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड आपके 100 मिलियन यूएसडी नहीं दे पाती तो उस सिचुएशन में आप कोई भी एक्शन नहीं ले सकते, आप कोई प्रॉपर्टी नहीं बेच सकते रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की अपने 100 मिलियन यूएसडी को रिकवर करने के लिए। एंड करिए fix rate of interest. Rate of interest आपका फिक्स होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर 5% पहले ही लिखा हुआ है। इसका मतलब कि आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। ठीक है, एंड ऑप्शन, आपको ऑप्शन मिल रहा है हर बार। मेन, मेन जो क्रक्स है यहाँ पर यही है, बिल गेट्स को ऑप्शन दिया जाता है कि आप मैच्योरिटी डेट के एंड में हमारी कंपनी के शेयर्स खरीद सकते हैं। खरीद नहीं सकते मतलब कन्वर्ट करवा सकते हैं। खरीदना वर्ड मेरे मुंह से निकल जा रहा है, बट यहाँ पर कन्वर्ट, कन्वर्ट की बात होगी, वो खरीदेगा थोड़ी, वो ऑलरेडी हंड्रेड मिलियन यूएसडी दे रखे हैं। For conversion into the fix number of the equity share of the issuer company, fix number पाँच हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार, कितने भी हो सकते हैं। Interest and redemption price, interest होगा ना इन हंड्रेड मिलियन यूएसडी के ऊपर, and principal price, interest and redemption price, redemption मतलब जो आप ये सौ मिलियन यूएसडी वापस करोगे। If conversion option is not exercised is payable in dollars, तो ये बात मैंने पहले ही बोल दी थी। अगर बिल गेट्स नहीं चाहता कि मैं इस कंपनी के शेयर्स को खरीदूं, शेयर्स में कन्वर्ट करवाऊं, तो मिस्टर बिल गेट्स को क्या मिलेंगे? अपने हंड्रेड मिलियन डॉलर्स वापस मिलेंगे, हंड्रेड मिलियन यूएसडी वापस मिलेंगे, प्लस उसके ऊपर इंटरेस्ट भी वापस मिलेगा। वो सब किसमें मिलेगा? डॉलर्स में मिलेगा। इसीलिए तो मैंने पहले ही बोल दिया था कि ये फॉरेन करेंसी Convertible Bond जो हैं ये फॉरेन, ये फॉरेन करेंसी में डिनोमिनेटेड होते हैं, तो इसलिए आप किसमें पे करोगे? आप इन्हें डॉलर्स में पे करोगे, आप इन्हें रुपीज़ में पे नहीं करोगे। तो जो भी इंटरेस्ट बनेगा, जो भी रिडम्पशन प्राइस होगी, वो आप डॉलर्स में ही पे करोगे। अब ये रिडम्पशन प्राइस का मतलब सौ मिलियन यूएसडी, उस दिन मार्केट में क्या कीमत चल रही है एक डॉलर की, उस अकॉर्डिंग आप कन्वर्ट कर लोगे। FCCB shall be denominated in a freely convertible foreign currency. अगर मैं फ्रीली कन्वर्टेबल भी हटा दूं तो सिंपल सी बात है कि आप इन्हें फॉरेन करेंसी में ही डिनोमिनेटेड करोगे, ठीक है। ये आईएनआर में डिनोमिनेटेड नहीं हो सकते। अगर ये आईएनआर में डिनोमिनेटेड हो जाएंगे तो फिर हम इन्हें रुपी डिनोमिनेटेड डेट इंस्ट्रूमेंट कहते हैं, जैसे मसाला बॉन्ड, प्लेन वनीला बॉन्ड, इस तरह से। तो ये आपका फॉरेन करेंसी Convertible Bond हो गया। एक बार फिर से बताता हूँ, फॉरेन करेंसी Convertible Bond एक ऐसा बॉन्ड होता है जिसमें इन्वेस्टर को ऑप्शन दिया जाता है कि मैच्योरिटी डेट के एंड में आपके पास ऑप्शन है, या तो आप अपने पैसे को यानी कि हंड्रेड मिलियन डॉलर्स को वापस ले लें या फिर उनको हमारी कंपनी के शेयर्स में कन्वर्ट करवा दें। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को इशूअर कंपनी बोलेंगे, बिल गेट्स को इन्वेस्टर बोलेंगे, फॉरेन इन्वेस्टर, ठीक है। और यहाँ से भी एक बार देख लेते हैं, foreign currency convertible are optionally convertible bond issued in the foreign currency. ये एक हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट है, ये अनसिक्योर्ड होता है, इसमें फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है और इसमें ऑप्शन दिया जाता है इन्वेस्टर को कि आप हमारी कंपनी के इक्विटी शेयर्स में इनको कन्वर्ट करवा लेना, ठीक है। इंटरेस्ट एंड रिडेम्पशन जो भी होगा वो डॉलर्स में पे किया जाएगा। अगर आप अपने इस ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं करते, अगर आपने ये ऑप्शन को एक्सरसाइज कर दिया। ऑप्शन किस चीज़ का? ऑप्शन इस चीज़ का कि शेयर्स में कन्वर्ट करवा देना। अगर आपने इस शेयर्स वाले ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लिया, एक्सरसाइज मतलब यूज़ कर लिया, तो उस सिचुएशन में आपको 100 मिलियन यूएसडी थोड़ी मिलेंगे। तो यही बात वो कह रहा है कि इंटरेस्ट और रिडम्पशन डॉलर्स में मिलेंगे, लेकिन अगर आपने अपने एक्सरसाइज को यूज़ कर लिया तो उस सिचुएशन में डॉलर थोड़ी मिलेंगे, आप रुपए थोड़ी मिलेंगे, मतलब पैसा थोड़ी मिलेगा आपको वापस, आपको तो शेयर्स मिल गए। FCCB shall be denominated in the foreign currency. ये बात मैं हर बार बोले जा रहा हूँ उतनी देर से कि ये आपका फॉरेन करेंसी में ही डिनोमिनेटेड होता है। फॉरेन करेंसी का मतलब केवल डॉलर से नहीं होता, फॉरेन करेंसी का मतलब इंडियन करेंसी के अलावा कोई भी करेंसी फॉरेन करेंसी है, चाहे वो नेपाल की करेंसी है, चाहे वो भूटान की, चाहे कहीं की भी है। Thank you so much.